नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आज हम कुमुदनी हिंदी पाठ्य पुस्तक में से पाठ पाँच, गुल्ली का खजाना की कहानी सुनेंगे। यह कहानी एक समझदार बालक गुल्ली पर आधारित है, जो छोटी मोटी चीज़ें जिसे हम व्यर्थ समझकर फेंक देते हैं, उसे वह अपने गजब से बक्से में रखता था और समय आने पर वह अपने घर के सदस्यों की समस्याएँ इन चीज़ों का उपयोग करके हल कर देता था। तो आइए अब हम गुल्ली की कहानी सुने। क्या हुआ दादाजी, आज आप अखबार क्यों नहीं पढ़ रहे? क्या बताऊं बेटा, मेरा चश्मा टूट गया है और उसके बिना मैं पढ़ नहीं सकता। ओह, परेशान ना हो दादाजी, मैं अभी जाकर अपना बक्सा लेकर आता हूँ। तभी गुल्ली एक छोटा बुरा बक्सा लेकर आया और उसमें से उसने चमचमाता हुआ लेंस निकालकर दादाजी को अखबार पढ़ने के लिए दिया। जब दादाजी ने लेंस द्वारा अखबार पढ़ने की कोशिश की तो वह स्पष्ट रूप से सब कुछ देख पा रहे थे। यह देखकर दादाजी ने गुल्ली को धन्यवाद देते हुए कहा, यह तो बहुत कमाल का है, अब मैं एक एक शब्द साफ पढ़ सकता हूँ। अब गुल्ली ने देखा कि उसकी चाची जी बहुत परेशान थी। क्या हुआ चाची जी, आप क्यों परेशान हो? क्या बताऊं बेटा, मुझे इस पैकेट से तेल निकालकर बोतल में डालना है, परंतु बोतल का मुंह बहुत छोटा है। मुझे यकीन है कि आज मेरी रसोई ज़रूर गंदी हो जाएगी। यह सुनकर गुल्ली दौड़कर अपने बक्से से चौड़े मुंह वाली कुप्पी ले आया और चाची जी से कहा, ये लीजिए चाची जी, इसके इस्तेमाल से बोतल में तेल आसानी से डल सकता है और रसोई भी एकदम साफ रहेगी। चाची जी ने खुश होकर गुल्ली को शुक्रिया कहा। अब गुल्ली ने दादी जी को ज़मीन में कुछ दादी जी को ज़मीन में कुछ ढूंढते हुए देखा। पूछने पर दादी जी ने बताया कि वह दादाजी के लिए ऊनी टोपी सिलाई कर रही थी और सिलते वक्त सुई नीचे गिर गई।
उसी समय गुल्ली अपने गजब के पिटारे में से चुंबक ले आया, जिससे लोहे की चीज़ें चिपक जाती है, और दादी जी से कहा, अब मैं इसे ज़मीन में घुमाऊंगा और जल्दी ही सुई मिल जाएगी। और जैसे ही गुल्ली ने ज़मीन में चुंबक घुमाया, उसे सुई के अलावा अन्य चीज़ें भी मिल गई। यह देखकर दादी जी मुस्कुराते हुए कही, धन्यवाद बेटा, तुम तो बहुत सयाने हो और तुम्हारा ये छोटा सा बक्सा गजब का है। इस प्रकार अपनी सूझबूझ से गुल्ली ने सबकी मदद की। तो बच्चों, इस कहानी का उद्देश्य क्या है? बिल्कुल सही, इस कहानी का उद्देश्य ये है कि छोटी से छोटी वस्तु भी उपयोगी हो जाती है। हमें बुद्धि का प्रयोग करके उसका सही इस्तेमाल करना चाहिए। तो बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको ये रोमांचक कहानी स्पष्ट रूप से समझ आ गया होगा। धन्यवाद।